पिछले सो दिर में न जाने कैसी कैसी बाते होने लगे इस दोरान मेरा मजाग उड़ाने लगे मोदी का मखोल उड़ाने लगे भाती भाती के तर्क वितर्क बताते रहे मजा लेते थे और लोग भी हरान थे कि मोदी क्या कर रहा है क्यों चूप है इतनी मजाग हो रही है इतना अपमान हो रहा है लेकिन मेरे गुजरात के भाई और भेनों यह सरदार पटेल की भूमी से पैदा हुआ बेटा है हर मजाग हर मखोल हर अपमान को सहते हुए एक प्रण लेकर के सो दिन मैंने आपके कल्याण के लिए देश हित के लिए नीती बनाने और निर्ण लेने में जुटा लए और तय किया था जिनको जितना मखोल उडाना है उडा दो उनको भी तो मौज आएगी या ले लो ले लो और मैरे तय किया था मैं एक भी जबाब नहीं दूँगा जिस रास्ते पर मुझे देश के कल्याण के मर्क पर चलना है कितने ही प्रकार के हशी मजा ठीठोरापन होता रहे मैं अपनी इस रासे भटकूंगा नहीं और आज मुझे खुशी है कि उन सब अपमानों को पचाते हुए सौद दिन के इंद्रिणों में देश के हर नागरिक हर परिवार हर बर्गे के कल्याण की गैरंटी पक्की हो गई है मिनी लंदन मैक लुस्की गंज प्रकृती की गोद में बसा ड्रीम डेस्टिनेशन आपका कर रहा है इंतजार आईए अपने यादकार लम्हों को बिताइए ड्रीम डेस्टिनेशन में राजधानी राची से महज 50 किलोमीटर दूर आपका अपना ड्रीम डेस्टिनेशन जब दूरती है आस, जब धकती है सास, जब रूरते हैं अपने मुमोरता है जवाना जब अंगलाई लेता है संकल्प, फिर बनती है कहानी, बनते हैं अनमिक निसां, देखे मेरे साथ संघर्ष की दास्तां